ok biology में आप सभी का स्वागत है। कल के वीडियो में हम पढ़ रहे थे गुणसूत्र की संरचना के बारे में कि गुणसूत्र के कौन-कौन से भाग होते हैं और उनकी संरचना कैसी होती है। तो हमने पढ़ा था कि जैसे गुणसूत्र की हमें संरचना देखनी है तो हमें कोशिका विभाजन की मध्य अवस्था, जिसको मेटाफेज भी कहते हैं, उसमें गुणसूत्र को देखना पड़ता है, क्योंकि मेटाफेज में गुणसूत्र सबसे अच्छे दिखाई देते हैं, सर्वाधिक उनका संघनन होता है, इससे वो सबसे ज़्यादा मोटे और छोटे और स्पष्ट दिखाई देते हैं। इसलिए मध्यावस्था में ही हम गुणसूत्र की संरचना का अध्ययन करते हैं। अब हमने ये भी कहा था कि मध्यावस्था में जो गुणसूत्र होते हैं उसके दो लंबवत भाग दिखाई देते हैं, जिनको हमने अर्ध गुणसूत्र या क्रोमेटिड कहते हैं। ये दो होते हैं, देखो ये अर्ध गुणसूत्र या क्रोमेटिड होते हैं, जैसे एक ये है, एक नीचे वाला है। ये दोनों अर्ध गुणसूत्र एक बिंदु से जुड़े रहते हैं। इस बिंदु को हमने कहा है गुणसूत्र बिंदु। तो ये गुणसूत्र बिंदु क्या है? इन अर्ध गुणसूत्रों का एक खुला हुआ और दबा हुआ क्षेत्र है जहाँ पर दोनों अर्ध गुणसूत्र आपस में जुड़े हुए रहते हैं। ये जो अर्ध गुणसूत्र आपको दिखाई दे रहे हैं, ये जैसे यहाँ पर कुंडलित होकर मोतियों की माला के समान रचना बना रहे हैं। तो ये तो यूक्रोमेटिक पार्ट होता है इसका। तो ये जो एक अर्ध गुणसूत्र है ये दो धागे जैसी रचना से बना हुआ है, जैसे इसमें दो धागे दिख रहे हैं, ये दोनों लिपटे हुए हैं। तो इन धागों को कहते हैं क्रोमोनेमेटा, जो आपस में लिपटे रहते हैं और इनका जो कुंडलन होता है वो दो तरीके से होता है, जो हम आगे पढ़ेंगे। ये जो दोनों अर्ध गुणसूत्र है, क्योंकि मेटाफेज में दो होते हैं, बाकी बाकी जैसे एना एनाफेज से लेकर जीवन फेज तक इनमें एक ही अर्धगुणसूत्र होता है। ये एक अर्धगुणसूत्र में डीएनए का एक अणु पाया जाता है। अब जहाँ पर ये कुंडलित है और मोतियों के समान दिख रहा है, तो ये एक संरचना कहलाती है वर्ण कणिकाएँ। और ये वर्ण कणिकाएँ ऐसी संरचना है जिस पर जीन पाए जाते हैं। यहाँ पर क्या मिलेंगे? जीन पाए जाते हैं। ये जो बीच में दबा हुआ क्षेत्र है इसको हम गुणसूत्र बिंदु कह रहे हैं। ये सभी गुणसूत्रों के अंदर पाया जाता है और इसके आधार पर हम गुणसूत्र की आकृति आकृति भी देखते हैं कि गुणसूत्र कैसा हो गया। ये बीच में भी हो सकता है, बीच मध्य से थोड़ा हटकर भी हो सकता है, किनारे पर भी हो सकता है और किनारे से थोड़ा हटकर भी हो सकता है। और इसी के कारण से गुणसूत्र एल, वी या जे आकृति के या छड़ की आकृति के दिखाई देते हैं। इस एक गुणसूत्र बिंदु जो दबा हुआ क्षेत्र है जिस पर दोनों गुणसूत्र जुड़े हुए हैं, इसके अलावा एक क्षेत्र और पाया जाता है जहाँ पर भी कुछ गुणसूत्र है वो खुला रहता है या दबा हुआ रहता है, जिसको द्वितीयक संकीर्ण कहते हैं।
ये जो द्वितीयक संकीर्ण है ये दो तरह का होता है। एक तो होता है द्वितीय संकीर्ण फर्स्ट, जहाँ पर केंद्रिका जुड़ी रहती है। कुछ गुणसूत्रों पर द्वितीयक संकीर्ण सेकंड भी होता है। इस जगह से गुणसूत्र का कोई भी भाग टूट सकता है या यहाँ पर कोई भी नया भाग जुड़ सकता है। तो ये लगभग पांच गुणसूत्र जोड़ी गुणसूत्रों पर ये पाए जाते हैं। तो हम इसको नेक्स्ट पूरा डिटेल से पढ़ेंगे। और ये जो द्वितीयक संकीर्ण क्षेत्र ये सभी गुणसूत्रों पर नहीं होता है, ये भी पांच गुणसूत्रों पर पाया जाता है। गुणसूत्र नंबर तेरह, चौदह, पंद्रह, इक्कीस और बाईस गुणसूत्रों पर ये द्वितीयक संकीर्ण मिलता है। बाकी के गुणसूत्रों पर ये नहीं मिलेगा। अब जिनमें द्वितीयक संकीर्ण जैसे फर्स्ट है उसके आगे वाला जो गुणसूत्र का पार्ट है उसको हम सैटेलाइट कहते हैं। ये सैटेलाइट एक विशेष गुण रखता है, इसे हम गुणसूत्र को पहचानते हैं और इससे ये पता चलता है कि यहाँ पर केंद्रिका पाई जा रही है। दोनों जो सिरे होते हैं गुणसूत्र के उनको हमने अंतःखंड या टेलोमियर कहा है। इन इस गुणसूत्र पर एक बाहर की तरफ एक पतली झिल्ली का आवरण होता है जिसमें किसी तरह का डीएनए या आनुवंशिक पदार्थ नहीं होता है। तो ये एक पतला झिल्ली का आवरण होता है जिसको हमने pellicle कहा है। और pellicle के अंदर कुछ द्रवित पदार्थ, द्रव फ्लूइड भरा रहता है जिसको अपन मैट्रिक्स कहा है, जिसमें बहुत सारे आयन या प्रोटीन या वसाएं होती है। तो ये मैट्रिक्स और इसमें pellicle भी इसके अंदर पाए जाते हैं। तो अब हम इसकी जो संरचना है उसके कुछ पार्ट ये देख रहे थे कि pellicle आवरण है, मैट्रिक्स है, क्रोमेटिड है जो क्रोमोनिमेटा से बना हुआ है, ये मोतियों के समान वर्ण कणिकाएँ होती है, गुणसूत्र बिंदु जिसको प्राथमिक संकीर्ण भी कह रहे हैं, द्वितीयक संकीर्ण भी होता है। ये फर्स्ट सेकंड दो तरह का हो सकता है गुणसूत्रों पर, सभी में नहीं होते हैं हालांकि, लेकिन जिनमें होते हैं उनको सबको अपन डिटेल से पढ़ रहे हैं। और सैटेलाइट होता है जिसमें द्वितीयक संकीर्ण पाया जाता है, उसके आगे के भाग को सैटेलाइट कहते हैं। और गुणसूत्र के जो छोर होते हैं उनको हम अंतःखंड कहते हैं, टेलोमियर कहते हैं। ये अंतःखंड क्या करते हैं, ये जो टेलोमियर्स होते हैं ये गोलाकार और बंद होते हैं। ये गुणसूत्र को सिरे आपस में जुड़ सकते हैं, जिससे दोनों गुणसूत्र आपस में अटैच हो सकते हैं, तो इस संभावना को ये कम करते हैं। तो सिरों को या गुणसूत्र के दो सिरों को आपस में जुड़ने से बचाता है, तो ये टेलोमेयर का काम होगा। तो अपने अब इन सबको एक एक को डिटेल से पढ़ते हैं इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले अपन pellicle मैट्रिक्स इस तरह से अपन पढ़ते जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं pellicle. ये देखो, सबसे पहले अपन पढ़ लेते हैं फर्स्ट pellicle क्या होता है। pellicle जिसको हम ऐसे भी लिखते हैं pellicle. तो इसमें ये ध्यान रखना है कि प्रत्येक गुणसूत्र, हम इसको chromosome लिख रहे हैं गुणसूत्र, प्रत्येक गुणसूत्र बारीक, बारीक का मतलब होता है पतला, पतला बारीक जीन रहित, किसी भी तरह का इसमें जीन नहीं होता है, या अआनुवांशिक, अ आनुवंशिक, अनु आनुवांशिक का मतलब है कोई आनुवांशिक पदार्थ नहीं होता इसमें, आनुवांशिक पदार्थों से बना प्रत्येक chromosome बारीक जीन रहित आनुवांशिक पदार्थ से, से पदार्थों से बने आवरण से घिरा होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, उसको हम pellicle कहते हैं। और दूसरा इसका पार्ट हो जाता है मैट्रिक्स। देखो मैट्रिक्स क्या था, इसको अपन लिखते हैं मैट्रिक्स। ये भी, ये, यह भी अआनुवांशिक पदार्थ का बना। ये जो pellicle है ये प्रोटीन या वसा का बना हुआ होता है, प्रोटीन इसमें ज़्यादा होती है और कुछ समय बाद में ये विलुप्त हो जाता है, बहुत ही पतला आवरण होता है, तो ये प्रोटेक्शन करता है अपने गुणसूत्र की। मैट्रिक्स देखो यह भी अआनुवंशिक, अआनुवांशिक मतलब डीएनए या कोई स्टोन या नॉन स्टोन प्रोटीन इनमें नहीं होती है, तो यह भी आनुवांशिक पदार्थ से बना बना जीन रहित होता है और जेली जैसा पदार्थ होता है, जेली समान पदार्थ होता है, जिसे हम क्या कह रहे हैं, मैट्रिक्स कह रहे हैं। ये देखो गुणसूत्र को नम बनाए रखता है और उसकी, उसकी भी प्रोटेक्शन करता है, तो ये मैट्रिक्स का काम है। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, नो ये कब अपन को दिखाई नहीं देते हैं, pellicle और मैट्रिक्स कब दिखाई देंगे, जब दोनों ये जो हैं, pellicle जो पतला आवरण है और मैट्रिक्स जो इसका द्रवित मटेरियल इसके अंदर भरा हुआ है, जिसमें बहुत सारे आयन होते हैं, प्रोटीन, वसाएँ, इस तरह के जितने भी आनुवांशिक पदार्थ होते हैं वो इस मैट्रिक्स में भरे रहते हैं। तो pellicle और मैट्रिक्स तभी दिखाई देंगे, तभी दिखाई देते हैं जब केंद्रिका जो होती है, जब कोशिका विभाजन होता है केंद्रिका विलुप्त हो जाती है, विलुप्त हो जाती है तब दिखाई देंगे, अन्यथा दिखाई नहीं देते हैं, अन्यथा दिखाई नहीं देते। तो नॉर्मली कभी कभार हम इन दोनों को चित्र में दिखाते ही नहीं है, क्योंकि ये नॉर्मली दिखाई नहीं देते हैं। ये कब दिखाई देंगे, जब केंद्रिका विलुप्त हो जाती है तब ये दिखाई देंगे। तीसरा पार्ट देखो इसका अपन पढ़ते हैं क्रोमेटिड, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये क्रोमेटिड व क्रोमोनिमेटा, इसको भी लिख लेते हैं क्रोमोनिमेटा।
क्रोमेटिड और क्रोमोनेमेटा मतलब क्रोमे क्रोमोनेमेटा से क्या बने हुए हैं, क्रोमेटिड बने हुए हैं। तो इन अपन दोनों को पढ़ लेते हैं। देखो हमने एक गुणसूत्र दिया था कि जैसे ये गुणसूत्र है, ये एक गुणसूत्र है, इसके अंदर ये दो अर्ध गुणसूत्र है। अब ये दोनों भी आपस में भी दो दो धागे से बने हुए हैं। देखो इस तरह से ये दोनों लिपटे हुए हैं, ये दो दो धागे से बने हुए हैं, ये आपस में लिपटे हुए हैं जैसे। अब इसमें ये जो लिपटना ये दो तरीके से होता है, ये दो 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 धागे होते हैं। तो इसमें जैसे ये दो धागे हैं तो ये तो कहलाएंगे क्रोमोनीमेटा। क्रोमो का मतलब chromosome, निमेटा का मतलब होता है धागा, धागे जैसी संरचना होती है दो, ये आपस में लिपटी रहती है। और जब दोनों क्रोमोनेटा मिल जाते हैं तब ये क्या बनते हैं, ये बनते हैं क्रोमेटिड। क्रोमेटिड, क्रोमेटिड को हिंदी में क्या कहते हैं, अर्ध गुण सूत्र। और एक क्रोमेटिड में डीएनए का एक अणु पाया जाता है, डीएनए का एक अणु पाया जाएगा। तो जैसे मेटाफेज में देखेंगे ना अपन गुणसूत्र को, तब इसमें दो क्रोमेटिड दिखेंगे, वरना अन्य अवस्थाओं में हमें क्या दिखेंगे, सिर्फ एक ही क्रोमेटिड दिखेगा। इस तरह से हमें एक ही क्रोमेटिड दिखेगा। तो देखो हम ये कहते हैं कि मेटाफेज में गुणसूत्र सर्वाधिक स्पष्ट दिखते हैं अपन को, सर्वाधिक स्पष्ट दिखते हैं। इस प्रावस्था में, कौन सी मेटाफेज में, इस प्रावस्था में प्रत्येक गुणसूत्र में दो लंबवत, ये जो दो आपको दिख रहे हैं, ये फर्स्ट और सेकंड, ये दो लंबवत भाग दिखाई देते हैं। ये हम किसकी बात कर रहे हैं, केवल मेटाफेज की बात कर रहे हैं। अगर अपन अन्य किसी की बात करेंगे, जैसे आप एनाफेज की बात करोगे या टेलोफेज की बात करोगे, तब आपको एक ही क्रोमेटिड दिखेगा, वरना वरना एस से लेकर मेटाफेज तक, एस प्रावस्था से लेकर मेटाफेज तक आपको प्रत्येक गुणसूत्र में दो क्रोमेटिड दिखेंगे। तो इसमें दो लंबवत भाग दिखाई देते हैं, जिन्हें हिंदी में तो कहते हैं देखो अर्ध गुणसूत्र, और इसको हम कहते हैं क्रोमेटिड कहते हैं। ये एक इम्पोर्टेंट बात है, देखो ये क्रोमेटिड कह दिया। दोनों क्रोम, अब दो क्रोमेटिड है, तो ये जो दोनों क्रोमेटिड है, दोनों क्रोमेटिड एक ही गुणसूत्र बिंदु, हमने गुणसूत्र बिंदु देखा था, दबा हुआ क्षेत्र था जहाँ पर गुणसूत्र कुछ खुला था, तो गुणसूत्र बिंदु से जुड़े रहते हैं दोनों गुणसूत्र। जो क्रोमेटिड है वो देखो, ये पहला क्रोमेटिड, ये दूसरा क्रोमेटिड, ये दोनों इस जगह से जुड़े हुए हैं। तो ये पॉइंट क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा गुणसूत्र बिंदु कहलाएगा ये। अब यहाँ पर इनको जोड़ने के लिए एक प्रोटीन होती है जिसको अपन काइनेटोकोर कहेंगे। क्या कहेंगे, काइनेटोकोर। तो देखो आगे आगे देख लेते हैं। तो ये दोनों एक जगह से जुड़े हुए हैं।
अब होता क्या है कि एक अवस्था आती है एनाफेज। एनाफेज के अंदर इस गुणसूत्र बिंदु का विभाजन हो जाता है तो दोनों अर्ध गुणसूत्र अलग अलग हो जाते हैं। होता क्या है कि एनाफेज में एनाफेज में गुणसूत्र बिंदु के विभाजन से विभाजन से दोनों क्रोमेटिड अलग अलग हो जाते हैं। तो जैसे मान लीजिए ये एक ये एक ये एक क्रोमेटिड है, ये दूसरा क्रोमेटिड है। जैसे इसका विभाजन होता है तो ये क्रोमेटिड अलग हो गया और ये क्रोमेट क्रोमेटिड अलग हो गया। इस तरह से दोनों क्रोमेटिड अलग अलग हो जाते हैं। तो इसका मतलब गुणसूत्र में दो दो अर्ध गुणसूत्र भी चल रहे हैं। ये जो क्रोमेटिड है इनका निर्माण कहाँ हो जाता है? तो ध्यान रखिएगा जो क्रोमेटिड होते हैं इन क्रोमेटिड का जो निर्माण है वो निर्माण अंतरावस्था, जो कोशिका विभाजन की विश्राम अवस्था भी कहलाती है, जिसको हम इंटरफेज भी कहते हैं, में ही होने लगता है। तो इसमें हो जाता है और बाद में क्या होता है, इसका संघनन होता है, इसलिए ये और मोटा और बड़ा या अच्छा अच्छा दिखने लगता है। इम्पोर्टेंट बात है, प्रत्येक क्रोमेटिड, ये याद रखिएगा, प्रत्येक क्रोमेटिड में डीएनए का एक अणु पाया जाता है। प्रत्येक डीएनए में, प्रत्येक क्रोमेटिड में डीएनए का अणु पाया जाता है। मान लो दो क्रोमेटिड है, दो क्रोमेटिड है तो कितने अणु हो गए डीएनए के? दो अणु हो गए। ये एक नियम है कि प्रत्येक क्रोमेटिड में डीएनए का एक अणु पाया जाएगा। हाँ, अब देखो ये एक इम्पोर्टेंट बात ये है कि हम जो कोशिका विभाजन होती है एनाफेज से लेकर एनाफेज से लेकर जो जीवन फेज है, जिसको अपन कोशिका विभाजन में पढ़ते हैं, यहाँ तक गुणसूत्र में एक क्रोमेटिड होता है, एक क्रोमेटिड होता है। जैसे ये गुणसूत्र है, इसमें सिर्फ एक ही क्रोमेटिड मिलेगा ये। जबकि इसके आगे एस फेज से लेकर एज फेज से लेकर मेटाफेज तक, मेटाफेज तक गुणसूत्र में दो क्रोमेटिड हो जाते हैं, गुणसूत्र में दो को क्रोमेटिड बन जाते हैं, होते हैं। कैसे? ये एक क्रोमेटिड ये हो गया और दूसरा रेप्लिकेशन के द्वारा ये ये दूसरा कैसे बना, एक तो पहले था, ये कैसे बन गया, तो ये इस ऐसे बनाया कि, कि एस जो फेज है, एस जो प्रावस्था है, उसमें रेप्लिकेशन होता है, डीएनए का रेप्लिकेशन। तो रेप्लिकेशन से ये जो अर्धगुणसूत्र है ना, ये अर्धगुणसूत्र पाया जाता है। तो एस फेज में रेप्लिकेशन से जो नया क्रोमेटिड बना है, नया क्रोमेटिड बन जाता है। तो इसमें एक से क्या हो गए, दो क्रोमेटिड हो गए। रेप्लिकेशन से समरूपी बिल्कुल उसके समान क्रोमेटिड बन जाता है। तो देखो जब ये समान क्रोमेटिड बन जाते हैं तो ये दोनों जो क्रोमेटिड है ये आपस में सिस्टर क्रोमेटिड कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सिस्टर क्रोमेटिड, या इसको हिंदी में कहते हैं भगिनी अर्धगुणसूत्र। भगिनी या सिस्टर मतलब ये है कि ये दोनों आपस में समान होते हैं, समरूपी होते हैं, इसलिए सिस्टर है, सिस्टर क्रोमेटिड या भगिनी गुणसूत्र कहलाते हैं। ये आपस में एक ही गुणसूत्र के दोनों क्रोमेटिड आपस में सिस्टर क्रोमेटिड या भगिनी अर्धगुणसूत्र कहलाते हैं, क्योंकि ये एक दूसरे के क्या होते हैं, समरूपी होते हैं। तो ये आपको याद रखिएगा। अब जब ये गुणसूत्र जिसके अंदर दो क्रोमेटिड है, दो, दो क्रोमेटिड वाला गुणसूत्र वाला गुणसूत्र है, इस गुणसूत्र को अपन को द्विक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? द्विक, या इसको एक नाम कहते हैं डायड कहते हैं, जिसमें दो अर्धगुणसूत्र होते हैं ना, दो क्रोमेटिड होते हैं, ऐसे गुणसूत्र को अपन द्विक या डाइड भी कहते हैं। अब इम्पोर्टेंट बात ये कि ये जो अर्धगुणसूत्र है ये कैसे बने होते हैं। प्रत्येक अर्धगुणसूत्र, अर्धगुणसूत्र जिसको हम क्या कह रहे हैं, क्रोमेटिड कह रहे हैं, इसमें डीएनए का एक अणु होता है। दो धागेनुमा, दो धागेनुमा तंतुओं से बना होता है जो आपस में सर्पिल क्रम में कुंडलित रहते हैं, कुंडलित रहते हैं। इन्हें, इन तंतुओं, ये जो धागेनुमा तंतु, इन तंतुओं को क्रोमोनिमेटा, इनको क्रोमोनिमेटा या क्रोमो, क्रोमोनिमा, इनको या तो हम कहेंगे क्रोमोनिमेटा या क्रोमोनिमा, मतलब क्रोमोनिमेटा, क्रोमो का मतलब गुणसूत्र, निमेटा का मतलब होता है धागा, निमेटा का मतलब क्या हुआ, धागेनुमा। तो ये धागेनुमा, जैसे ये एक अर्धगुणसूत्र है तो ये ये दोनों अर्धगुणसूत्र हो गए, दोनों एक जगह जुड़े हुए हैं।
तो ये खुद भी जैसे इसमें भी दो तरह के धागे होते हैं, ये इसमें दो तरह के धागे हैं, ये धागा है, इसमें ये धागा है और इसमें ये धागा है, और ये दोनों आपस में क्या होते हैं, ये ऐसे लिपटे रहते हैं। अभी ये लिपटना भी दो तरीके से होगा इस इनका। तो ये जो दो धागे हैं इसके अंदर, इनको हम क्या कहेंगे, क्रोमोनिमेटा, इनको क्रोमोनिमेटा कहते हैं। तो ये क्रोमोनिमेटा हो गया। तो जो ये क्रोमोनिमेटा है ना, इसके इस पर ही अपन देखेंगे कि यहाँ पर जीन वगैरह सब कुछ होंगे। ये जो नाम है क्रोमोनिमेटा, ये जो नाम है क्रोमोनिमेटा, ये नाम दिया था एक साइंटिस्ट हुआ था वेजोवस्की, वेजोवस्की ने दिया था, एक साइंटिस्ट था, थोड़ा सा इसका नाम याद रखिएगा, वेजोवस्की ने ये क्रोमोनिमेटा नाम दिया था। अब हम देखिए ये कह सकते हैं ये दो ardhgunsutra है, दोनों ardhgunsutra में कितने कितने क्रोमोनिमेटा है, कितने कितने धागे हैं, दो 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 धागे इसमें, दो धागे इसमें। तो इसका मतलब ये दोनों धागे ardhgunsutra का निर्माण कर रहे हैं। तो इसका मतलब ardhgunsutra की संरचना का निर्माण कौन कर रहे हैं, क्रोमोनिमेटा। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो क्रोमोनिमेटा होते हैं, क्रोमोनिमेटा जो है दो धागे जैसी संरचना वाले हैं, ये ardhgunsutra की संरचनात्मक रेखीय इकाई होते हैं। ये क्या होते हैं, गुण ardhgunsutra की संरचनात्मक रेखीय इकाई। देखो ardhgunsutra को ये दो धागे मिलकर, जब दो धागे आपस में लिपट जाते हैं तो एक क्रोमेटिड बनता है। क्या बनता है, एक क्रोमेटिड बनता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो क्रोमोनिमेटा होते हैं ये ardhgunsutra को बनाते हैं, तो इसलिए इसको ardhgunsutra की संरचनात्मक रेखीय इकाई कह रहे हैं। रेखीय मतलब एक सीधी ये एक भाग है इसका। अब ये जो क्रोमोनिमेटा है ये आखिर किसकी बनी हुई है, तो जो ये क्रोमोनिमेटा होते हैं, क्रोमोनिमेटा, ये देखो डीएनए और जो हिस्टोन प्रोटीन होती है उसी से बने होते हैं। हिस्टोन प्रोटीन से बनी रचना है, अर्थात ये संघनित संघनित हुए क्रोमेटिन फाइबर ही होते हैं। क्रोमेटिन फाइबर जो हमने जाल देखा था केंद्रक में अंतरावस्था में, वो क्रोमेटिन फाइबर है, वो धीरे धीरे, जैसे ये जाल था केंद्र के अंदर, तो ये धीरे धीरे संघनित होकर इस तरह से बनने लगता है, फिर ये इस तरह से हो जाता है, फिर ये थोड़ा और मोटा हो जाता है, फिर ये आगे जाकर फिर इस तरह से और भी स्पष्ट दिखाई देने लगता है। तो इस तरह से बार बार संघनित हो रहा है और इसकी संरचना में बदलाव हो रहा है। तो एक तरह से क्रोमेटिन फाइबर ही होते हैं। क्रोमेटिन फाइबर किसके बने होते हैं, डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन के मुख्यतः ये बने हुए होते हैं। अब देखेंगे दोनों जो क्रोमेटा है वो कैसे लिपटे हुए रहते हैं, इनका जो लिप लिपटना है या कुंडलन है वो कैसे होता है। तो देखिए अपन पढ़ेंगे कि दोनों क्रोमोनिमेटा आपस में लिपट कर कुंडलित रहते हैं। यह जो कुंडलन होता है, इसमें जो ये लिपटना होता है, ये दो प्रकार से होता है, दो प्रकार से होता है। ये जो कुंडलन होता है ये दो प्रकार से होता है इन क्रोमोनेमेटा में। जो हमने दो, इसमें दो धागे देखे थे ना, ये दो धागे हैं, इसके दो दो धागे से बना हुआ है। तो इनमें जो ये कुंडलन है, ये दो, ये दोनों कुंडलन आपस में किस तरह से कुंडलित है। तो पहला देखो, पहला इसको अपन बोलते हैं पेरानेमिक कोइलिंग। पेरानेमिक कोइलिंग, इसको थोड़ा अंग्रेजी में याद रखिएगा आप। पेरानेमिक कोइलिंग, पेरानेमिक होता है कि जब दोनों, मतलब पेरानेमिक कैसे होगा, जैसे मान लीजिए ये, ये एक इस तरह का कुंडल है, तो वो बिल्कुल इसके समांतर ही ये इस तरह से पाया जाएगा। ये पेरानेमिक कुंडलन हुआ। ये कैसा कुंडलन हुआ, ये पेरानेमिक कुंडलन हो गया। जैसे मान लीजिए एक ये, एक ये, एक ये डीएन, एक ये, एक ये हो गया, तो दूसरा इसके बिल्कुल इसके पैरेलल ही होगा ये। जैसे एक तो ये धागा हो गया, एक ये हो गया, ये दूसरा हो गया, इस तरह से है। तो फर्स्ट ये है, सेकंड ये है, तो आपस में इस तरह से ये एक दूसरे के समांतर दूरी पर, और जैसे कोई तरंग चलती है ना, तरंग, उस तरंगित आकृति के अंदर रहते हैं। तो दोनों जो क्रोमोनिमेटा होते हैं, दोनों क्रोमोनिमेटा एक दूसरे से समांतर दूरी पर तरंगित अवस्था में कुंडलित रहते हैं, कुंडलित रहते हैं। ये आसानी से अलग हो सकते हैं, आसानी से अलग हो जाते हैं, क्योंकि ये जैसे पास पास में है, लेकिन ये एक, एक तरंगित अवस्था में है और एक दूसरे के कुछ समांतर दूरी पर है, तो इनको आसानी से अपन अलग अलग भी कर सकते हैं। ये कोइलिंग क्या होती है, पेरानेमिक कोइलिंग। दूसरी देखो जो जिसको हम कहते हैं प्लेक्टोनेमिक कोइलिंग। प्लेक्टोनेमिक कोइलिंग क्या होती है, वो कुछ इस तरह से होती है, जैसे ये जैसे इस तरह की कोयलिंग है उसमें कि एक ये इस तरह की अपन कोयलिंग कर रहे हैं, जैसे आपस में ये पूरी तरह से गुथे हुए रहते हैं। जैसे ये ये आपस में गुथा हुआ है और ये एक इस यहाँ पर एक संरचना है जो आपस में इस तरह से गुथे हुए हैं। तो ये जैसे मान लीजिए ये इस तरह से है, ये इस तरह से इसमें गुथा हुआ है और ये आपस में इस तरह से, ये आपस में एक जो रस्सी की रस्सी गुंथी होती है उस तरह से देखो इसके आपस में ये पूरी तरह से इसमें बल लगाया रहा है। जैसे ये एक तो ये हो गया और दूसरा जैसे ये हो गया, तो ये आपस में रस्सी की तरह गुथे हुए हैं। तो हम ये क्या कह सकते हैं कि इसमें जो दोनों क्रोमोनिमेटा होते हैं वो रस्सी, रस्सी के समान, जो रस्सी गुथी होती है ना, रस्सी देख लो आप, रस्सी के समान लिपटे रहते हैं, लिपटे रहते हैं। तो इनको हम आसानी से अलग नहीं कर सकते, आसानी से अलग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये अब बहुत मजबूती से कुंडलन है। ये ये कुंडलन कहलाता है प्लेक्टोनेमिक, जो रस्सी के समान होता है। अब ये यहाँ तक तो था, हमने पढ़ लिया क्रोमेटिड और क्रोमोनेमेटा। अब इसका दूसरा पॉइंट पढ़, दूसरा क्या, तीसरा और चौथा पॉइंट हो गया। इसको हम कह रहे हैं वर्ण कणिकाएं, वर्ण कणिकाएं जिनको हम कहते हैं chromomere, chromomere. ये क्या होती है? ये हम गुणसूत्र पर देख रहे थे, जैसे ये गुणसूत्र है तो इसके ऊपर इस तरह से ये मोतियों की समान संरचनाएं दिख रही थी। ये इन डीएनए का और हिस्टोन प्रोटीन का अति कुंडलन ही होता है ये। तो ये डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन से बनी होती है। इन इन संरचनाओं को अपन जब आगे इसके अल्ट्रा स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो इनको हम न्यूक्लियोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूक्लियोसोम। तो न्यूक्लियोसोम दिखाते हैं वास्तविक रूप से यहीं पर ये जीन पाई जाती है। तो ये वर्ण कणिकाएँ हैं। वर्ण यानी कण के समान दिख रही है, ये मोतियों के कण के समान, ये आसानी से कलर्ड होती है या रंग जाती है अगर इसमें डाई डाले तो। देखो ये वर्ण कणिकाएँ क्या है, तो जो गुणसूत्र है, गुणसूत्र के जो क्रोमोनिमेटा होते हैं दोनों धागे, उस क्रोमोनिमेटा पर अनेक उभार, क्योंकि क्रोमोनिमेटा डीएनए और हिस्टोन के बने हुए हैं तो वो भी अति कुंडलन से इनमें ये, ये कण समान संरचना बन जाती है। अनेक उभार, या इसको हम क्या कह सकते हैं, दाने के समान या कण के समान रचनाएं पाई जाती है जिन्हें वर्ण कणिकाएं कहते हैं। ये क्या होती है? ये न्यूक्लियोसोम ही होते हैं, न्यूक्लियोसोम होते हैं। न्यूक्लियोसोम क्या होते हैं? जैसे ये इसमें आठ हिस्टोन के प्रोटीन होते हैं, इसमें डीएनए की कुंडली इस तरह से लिपटी रहती है, तो ये न्यूक्लियोसोम ही होते हैं। इस तरह से अपन को ये न्यूक्लियोसोम दिखाई देते हैं। तो ये न्यूक्लियोसोम होते हैं, ये एक जो संरचना है ये न्यूक्लियोसोम कहलाती है। तो न्यूक्लियोसोम में दिखते हैं क्योंकि क्रोमेटिन फाइबर वो लगातार संघनित हो रहा है, लगातार कुंडलित हो रहा है, तो ये कण के समान रचनाएं दिखाई देने लग जाती है, वर्ण कणिकाएं। ये न्यूक्लियोसोम होते हैं, तो इन पर जीन लगे होते हैं, इन पर जीन लगे रहते हैं, या इन पर जीन पाए जाते हैं। वर्ण कणिकाओं के कारण, वर्ण कणिकाएं, वर्ण जो कणिकाएं होती है वो मणिकाकार, मणिकाकार का मतलब मोती के समान, मोती के समान, इसको क्या कहते हैं? Bead like, bead like structure होती है। तो मोतियों के समान या बीड लाइक स्ट्रक्चर में दिखाई देते हैं। ये जो नाम है वर्ण कणिकाएं, ये जो नाम है ना, ये नाम तो दिया था एक साइंटिस्ट हुआ था बालबियानी, बालबियानी, और बेलिंग ने इसको सबसे पहले देखा था, बेलिंग ने इसको सबसे पहले देखा था। देखो बेलिंग ने तो इसको देखा, नाम किसने दे दिया? बालबियानी ने। तो ये बस न्यूक्लियोसोम होते हैं, ये जो आपको मोतियों के समान संरचना कण दिख रहे हैं, ये वर्ण कणिकाएं होती है, यहाँ पर जीन लगे होते हैं, तो ये इसकी वर्ण कणिकाएं होती है। नेक्स्ट अपन पढ़ लेते हैं ती चौथे के बाद में पांचवा इसका भाग, जिसको अपन गुणसूत्र बिंदु कहते हैं, या इसका एक नाम और है centromere. ये देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। या इसका एक नाम और है प्राथमिक संकीर्णन। ये देखो तो प्राथमिक संकीर्णन क्या होते हैं, जैसे ये दो, ये एक अर्धगुणसूत्र हो गया और ये दूसरा ardhgunsutra हो गया, तो यहाँ पर दोनों ardhgunsutra जिस जगह से जुड़े हुए हैं ये पॉइंट कहलाता है गुणसूत्र बिंदु। तो हम ये कह सकते हैं कि प्रत्येक गुणसूत्र में, प्रत्येक गुणसूत्र में होगा, चाहे इसमें एक क्रोमेटिड हो या दो क्रोमेटिड हो, प्रत्येक गुणसूत्र में एक दबा हुआ सकरा स्थान, सकरा स्थान हो सकता है, ये मध्य में भी हो सकता है, मध्य में या मध्य से हटकर भी हो सकता है, या किनारों पर भी हो सकता है, किनारों पर भी, कहीं पर भी ये हो सकता है। सकरा हुआ स्थान होता है जहाँ दोनों क्रोमेटिड जो ardhgunsutra होते हैं वो जुड़े होते हैं या जुड़ते हैं। इसे centromere. देखो centromere या प्राथमिक संकीर्णन कहते हैं। प्राथमिक संकीर्णन का मतलब होता है दबा हुआ क्षेत्र। Centromere ये एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर दोनों अर्धगुणसूत्र जुड़ते हैं। एक चीज़ है, ये जो गुणसूत्र बिंदु है इससे जब कोशिका विभाजन होता है तो यहाँ से तर्कुतंतु भी जुड़ते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। तो यह वह भाग है जहाँ पर कोशिका विभाजन के समय, कोशिका विभाजन के समय तर्कु तंतु, जिनको स्पिंडल फाइबर भी कहते हैं, वो जुड़ते हैं। तो तर्कु तंतु को जोड़ने का भी ये काम करता है। तो ये यहाँ पर दोनों अर्धगुणसूत्र आपस में जुड़े हुए हैं, जिन जिस स्थान को थोड़ा ये स्थान दबा हुआ आता है। और ये एक हेटेरोक्रोमेटिक क्षेत्र है। यह हमने हेट यूक्रोमेटिक और हेटेरोक्रोमेटिक पढ़े थे, दो क्रोमेटिन जाल के दो पार्ट। तो ये हेटेरोक्रोमेटिक क्षेत्र होता है, मतलब इसमें जो क्रोमेटिन फाइबर का कौन सा पार्ट होता है, ये हेटेरोक्रोमेटिक क्षेत्र होता है, जिसमें आनुवांशिक में इसका कोई रोल नहीं है। और ये क्यों कम कुंडलित होता है, कम कुंडलित होता है, खुल ऐसा लग रहा है खुला रहे, इसलिए ये अल्परंजित भी होता है। अगर इस पर अपन इसको रंगने का प्रयास करें तो ये बहुत ही कम रंगता है, अल्परंजित होता है, क्योंकि हेटेरोक्रोमेटिक क्षेत्र है। हम्म नेक्स्ट देखते हैं अपन, सॉरी ये कुंडल यहाँ से जो इसका मतलब इसका कोयलिंग होती है ना, तब ये कम कुंडलन दिखाता है, इस कारण से अल्परंजित होता है, हेटेरोक्रोमेटिक क्षेत्र होता है। नेक्स्ट इसके अंदर देखते हैं, देखो ये जो गुणसूत्र बिंदु है, यहाँ पर अपन जैसे गुणसूत्र को देखते हैं, जैसे ये एक अर्ध गुणसूत्र हो गया, इसमें ये इसका गुणसूत्र बिंदु है, दूसरा अर्ध गुणसूत्र ये है, अब दोनों एक जगह से जुड़े हुए हैं। देखो यहाँ पर क्या होती है, एक प्रोटीन पाई जाती है, ये प्रोटीन है, देखो ये प्रोटीन, ये डिस्क के आकार की, इस तरह के डिस्क के आकार की प्रोटीन होती है। इस प्रोटीन का नाम है, ये जो प्रोटीन है, ये प्रोटीन क्या करती है, जैसे दोनों अर्ध गुणसूत्रों को इस तरह से ये प्रोटीन होती है, इस तरह से ये खांचे में रखती है। तो इस प्रोटीन का क्या नाम है, काइनेटोकोर। इसको क्या कहते हैं, काइनेटोकोर कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि गुणसूत्र बिंदु पर प्रत्येक अर्ध गुणसूत्र, प्रत्येक अर्ध गुणसूत्र से एक डिस्क के आकार की प्रोटीन संरचना जुड़ी रहती है, जिसे काइनेटोकोर कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट संरचना है ये काइनेटोकोर। जो ये प्रोटीन की संरचना पाई जा रही है, प्रोटीन गुणसूत्र बिंदु है ही, इसके साथ यहाँ पर एक प्रोटीन और पाई जाती है जिसको अपन काइनेटोकोर कहते हैं। ये जो काइनेटोकोर है यहाँ पर गुणसूत्र बिंदु पर इकट्ठा रहता है और इसी जगह से ये जो चूँकि प्रोटीन है काइनेटोकोर, तो इसी कोशिका विभाजन से कोशिका विभाजन के समय तर्कुतंतु इसी से जुड़े रहते हैं। तो हमें कहते हैं कि गुणसूत्र बिंदु है ये, सॉरी तर्कुतंतु है वो देखो यहाँ से जुड़े हुए हैं, तो गुणसूत्र बिंदु भी यहीं है और काइनेटोकोर भी यहीं है। तो ये गुण तर्कुतंतु है वो इस प्रोटीन से यहाँ पर जुड़े रहते हैं और ये प्रोटीन जब अलग हो जाती है तो दोनों गुणसूत्र भी अलग अलग हो जाती है। ये जब प्रोटीन यहाँ से हट जाती है ना, दो भागों में टूट जाती है, तो ये दोनों अर्ध गुणसूत्र भी अलग अलग हो जाते हैं। तो ये यहाँ पर तर्कुतंतु यहाँ पर जुड़े, यानी गुणसूत्र बिंदु पर ये काइनेटोकोर प्रोटीन इकट्ठी होती है, यहाँ से चिपकी हुई रहती है। अब इस प्रोटीन के अपन देखें ना तो इसके दो भाग होते हैं। ये जो काइनेटोकोर प्रोटीन होती है, काइनेटोकोर, ये जो काइनेटोकोर प्रोटीन है के दो स्तर हैं, दो स्तर हैं। जैसे ये एक गुणसूत्र है, ये दूसरा इसका अर्ध गुणसूत्र है, यहाँ पर दोनों के अर्ध गुणसूत्र, ये यहाँ पर प्रोटीन पाई जा रही है। तो ये इसके अंदर की तरफ भी रहेगी और बाहर की तरफ भी रहेगी। तो ये बाहर वाले तो कहलाएगी आउटर और ये अंदर वाली क्या कहलाएगी, इनर। तो इसमें दो तरह की ये इसके दो स्तर होते हैं, आउटर काइनेटोकोर, आउटर काइनेटोकोर और इनर काइनेटोकोर, इसके दो स्तर होते हैं। अब ये जो गुणसूत्र बिंदु अपन पढ़ रहे थे, उस गुणसूत्र बिंदु के आधार पर गुणसूत्र बिंदु की संख्या और उसके आधार पर हम गुणसूत्र को अलग-अलग भागों में बांटते हैं। जैसे हमने एक वीडियो में, फर्स्ट वीडियो में हमने पढ़ लिया है कि जैसे अगर ये एक गुणसूत्र है, गुणसूत्र बिंदु की संख्या, गुणसूत्र बिंदु की संख्या कितनी हो सकती है। तो गुणसूत्र बिंदु की संख्या, मान लो एक गुणसूत्र है उसके अंदर एक ही संख्या है, तो ए एक एक संख्या एक गुणसूत्र बिंदु होता है गुणसूत्र में, तो हम उसको क्या कहते हैं? मोनोसेंट्रिक। ये हम पढ़ चुके हैं। अगर दो होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? डाइसेंट्रिक। डाइसेंट्रिक जैसे मक्के के अंदर हमने पढ़ा था, मक्के के अंदर। और ये मोनोसेंट्रिक लगभग अधिकांश जीवों में मिलता है, सभी जीवों में के अंदर पाया जाता है, अधिकांश सभी जीवों के अंदर। अगर इसके अंदर बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे गुणसूत्र बिंदु होते हैं, तब हम उसको क्या कहेंगे? पॉलीसेंट्रिक। क्या कहेंगे? पॉलीसेंट्रिक। जैसे एस्केरिस के अंदर अपने पढ़ा था, एस्केरिस के अंदर। ये तो थे गुणसूत्र बिंदु की संख्या। अब इसकी गुणसूत्र बिंदु की स्थिति के आधार पर हमने इसके कई प्रकार पढ़े थे कि यदि <clears throat> बीच में होता है, जैसे गुणसूत्र बिंदु है बिल्कुल बीचों बीच है, तो हम इसको क्या कह रहे थे? मेटासेंट्रिक। ये हमने पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं। अगर गुणसूत्र बिंदु मध्य से थोड़ा सा हटकर है, <coughs> मध्य से थोड़ा सा हटकर है, तो एक भुजा छोटी हो जाएगी, एक एक लंबी हो जाती है, इस तरह से। तो जैसे ये इसमें तो ये दिखेगा वी आकार का, तो मध्य से थोड़ा हटकर होता है तो उसको अपन बोलते हैं सब मेटासेंट्रिक। जब ये बिल्कुल किनारे पर होता है तो केवल एक लंबी भुजा दिखाई देती है, तो उसको बोलते हैं अपन टेलोसेंट्रिक। टेलोसेंट्रिक। थोड़ा सा मध्य सिर से थोड़ा सा हटकर होता है तो एक भुजा काफ़ी छोटी और एक भुजा काफ़ी बड़ी हो जाती है, तब उसको हमने कहते हैं एक्रोसेंट्रिक। क्या कहते हैं? एक्रोसेंट्रिक। तो आज के वीडियो में हम इसके अभी हमने पांच पार्ट देख लिए हैं इसके गुणसूत्र के। वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए हम जो नेक्स्ट पार्ट है वो अगले वीडियो के अंदर इसके पढ़ेंगे। तो अभी हमने pellicle देख लिया है, मैट्रिक्स देख लिया है, क्रोमेटिड और क्रोमोनेमेटा पढ़ लिया है, वर्ण कणिकाएँ पढ़ ली है और गुणसूत्र बिंदु जो प्राथमिक संकीर्ण है उसको पढ़ लिया है। तो ये क्या क्या काम करते हैं ये आपने देख लिया है। नेक्स्ट वीडियो में इसको जो बचे हुए दो तीन पार्ट है वो और देखेंगे।